नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं भारत के ballistic missile defence system programme के बारे में, यानी कि BMD के बारे में हम इस वीडियो में पूरी डिटेल से जानने वाले हैं और इसकी शुरुआत से लेकर हम पूरी तरह से जानेंगे। और दोस्तों ये वीडियो मैं खास तौर पर जो मनी जी है इन्होंने कमेंट किया था, इनके कहने पर मैं बना रहा हूँ। अगर आप भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। और साथ में दोस्तों अगर दोस्तों आप और बहुत सारी Defense रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने DEFENSE ANALYSIS INIDA चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको बहुत सारी Defense रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी। और साथ में मैंने एक जे एफ सेवनटीन से रिलेटेड वीडियो भी तैयार करके रखी है, तो मैं उस चैनल पर उसको अपलोड करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि वो मेरे टॉपिक से मैच नहीं करती है तो मैं इस चैनल पर उसे अपलोड नहीं कर सकता हूं। तो आप फटाफट से जाइए और उस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जे एफ सेवनटीन से रिलेटेड वो बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है, तो आप वहां से जाकर उसको देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों BMD यानी कि Ballistic Missile Defense System, इसकी शुरुआत इसलिए की गई थी ताकि भारत भी आने वाले समय में multi tiered air defence system से लैस हो। और दोस्तों भारत ने यही सपना देखा था कि भारत भी इजराइल की तरह भारत एक मिसाइल प्रूफ कंट्री हो। और दोस्तों ये two tiered air defence system होगा और साथ में जिसमें दो फेज शामिल किए गए हैं। भारत ने नवंबर 2006 में जो P A D air defence system है उसका परीक्षण किया और साथ में दिसंबर 2007 में भारत ने ए ए डी मिसाइल का टेस्ट किया। और इसी के साथ भारत अमेरिका, इजराइल और रूस के बाद भारत ऐसा चौथा देश बन गया जिसके पास खुद का Ballistic Missile Defense System है। और दोस्तों जनवरी 2020 में, मैं इसी साल की जनवरी की बात कर रहा हूँ, इसका फेज़ वन कंप्लीट कर लिया गया है। और दोस्तों 90 के दशक में पाकिस्तान ने चीन से बहुत सारी मतलब उस समय छोटी-छोटी मिसाइलें और साथ में बड़ी-बड़ी बैलिस्टिक मिसाइलें भी खरीदी, जो कि भारत के लिए लगातार चिंता का विषय बनता जा रहा था। और दोस्तों माना जाता है कि भारत ने इन सब बैलिस्टिक मिसाइलों के जवाब में उस समय रूस से छः बैटरी एस थ्री हंड्रेड की भी खरीदी थी। और ये सभी धमकी और चीन पाकिस्तान की जो मिसाइलें हैं उनकी लगातार संख्या भी बढ़ रही थी, तो इस कारण से भारत ने 1999 में BMD की शुरुआत की। और दोस्तों इसका फेज़ वन जो कि 2000 किलोमीटर की रेंज के साथ और फेज़ टू जो कि 5000 किलोमीटर की रेंज के साथ आएगा। और दोस्तों इस एयर Defense सिस्टम को बनाने के लिए भारत की टोटल 40 प्राइवेट और गवर्नमेंट कंपनियों ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया, जिसमें मेन तो आयुध निर्माण बोर्ड और साथ में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और भारत डायनेमिक्स और डीआरडीओ इसमें जिनकी प्रमुख हिस्सेदारी थी। और दोस्तों फेज टू में जो I R B M मिसाइलें होती है यानी कि इंटरमीडिएट रेंज मिसाइलें, जिनकी रेंज 3500 से 5000 किलोमीटर तक होती है, जो फेज टू है वो इसी के लिए तैयार किया जा रहा है, जो कि अभी तक मतलब बना नहीं है। हालांकि फेज वन जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम इनकी जो मिसाइलें हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आ जाती है ए ए डी यानी कि एडवांस एयर Defense सिस्टम। तो देखिए दोस्तों बात करें इसके टाइप की, तो ये endo atmospheric anti ballistic missile है। ये किसी भी तरह की जो बैलिस्टिक मिसाइल है उनको बड़ी आसानी से रोक सकती है। और दोस्तों ये इंडक्शन फेज में है, यानी कि भारतीय सेना को जो ये मिसाइलें हैं ये अभी सौंपी जा रही हैं। और दोस्तों इनको इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो भारत डायनेमिक्स, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और डीआरडीओ और साथ में केरला हाईटेक और इंडस्ट्रीज ने इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो जितनी भी BMD System की मिसाइलें हैं वही इसकी मैन्युफैक्चरिंग करती है। और एएडी मिसाइल की अगर आप वेट की बात करें तो देखिए दोस्तों 1200 किलोग्राम की ये मिसाइल है और ये हिट टू किल इंटरसेप्शन पर चलती है। और बात करें इसके इंजन की तो सॉलिड फ्यूल वाली ये मिसाइल है और साथ में इसकी रेंज 150 से 200 किलोमीटर है। और फ्लाइट एल्टीट्यूड की बात करें तो 30 किलोमीटर तक है, यानी कि 30 किलोमीटर तक ऊपर ये किसी भी मिसाइल को बड़ी आसानी से मार गिरा सकती है। और बात करें इसकी स्पीड की तो देखिए दोस्तों इसकी स्पीड 4.5 मैक है, जिसमें ये 25 जी और 30 जी तक के जो मैनूवर्स है ये कर सकती है। और दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि इसकी जो फ्लाइट एल्टीट्यूड है यानी कि इतनी ऊंचाई तक ये मार कर सकती है जो कि 30 किलोमीटर है, अगर आप 30 किलोमीटर को फीट में कन्वर्ट करते हैं तो अट्ठानवे हज़ार चार सौ पच्चीस फीट ऊंचाई तक ये बड़ी आसानी से किसी भी टारगेट को धराशाही कर सकती है। और दोस्तों वहीं पर इसी BMD की जो अगली मिसाइल आ जाती है वो है वो है पीएडी यानी कि पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम। तो देखिए दोस्तों अगर इस मिसाइल की बात करें तो ये exo atmospheric anti ballistic missile है। और दोस्तों ये भी इंडक्शन फेज में चल रही है, क्योंकि ये भी जो फेज वन के अंदर काम करेगी तो फेज वन कंप्लीट हो चुका है, तो ऐसे में जितनी भी मिसाइलें हैं इनको सेना में लगातार शामिल किया जा रहा है। और दोस्तों बात करें इसके प्रोप्लांट की तो ये भी टू स्टेज वाली मिसाइल है जिसमें सॉलिड फ्यूल है और साथ में दोस्तों रेंज इसकी 300 किलोमीटर से लेके 2000 किलोमीटर तक है। और इसकी फ्लाइट सीलिंग की अगर आप बात करें तो 80 किलोमीटर। और दोस्तों वहीं पर हम फीट में जान लेते हैं दो हज़ार, माफ़ कीजिएगा दो लाख बासठ हज़ार फीट। और साथ में इसकी मैक्सिमम जो स्पीड है इस मिसाइल की पाँच मैक तक है। और ये एक साथ में जो 200 टारगेट है उनको ये धराशायी कर सकती है। और ये किसी भी जो बैलिस्टिक मिसाइल है उनको खास तौर पर इंगेज करने के लिए बनाई गई है। तो दोस्तों इसके बाद तीसरी मिसाइल आ जाती है पीडीवी यानी कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल। तो देखिए दोस्तों बात करें इसके टाइप की तो ये भी जो पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम है उसी की तरह ये भी एक्सो एटमॉस्फेरिक जो इंटरसेप्टर मिसाइल है। और दोस्तों ये भी हिट टू किल इंटरसेप्शन पर काम करती है और साथ में ये उसी की तरह टू स्टेज वाली रॉकेट मोटर के साथ चलने वाली मिसाइल है। और रेंज की बात करें तो इसकी सीधी रेंज जो है वो है 2000 किलोमीटर तक और फ्लाइट एल्टीट्यूड इसका उससे थोड़ा ज़्यादा है। वो जहां पर 80 किलोमीटर तक ऊंचाई पर मार्क कर सकती है तो ये पूरे 150 किलोमीटर ऊंचाई पर मार्क कर सकती है, यानी कि जो चार लाख बानवे हज़ार आप कह सकते हैं फीट, यानी कि पूरा पाँच लाख आप मानकर चल सकते हैं। तो दोस्तों ये भी एक बेहतरीन मिसाइल है, लेकिन उसकी बजाय इसकी जो फ्लाइट एल्टीट्यूड है वो थोड़ा ज़्यादा रखा गया है जो पीएडी मिसाइल है, क्योंकि दोस्तों वो खास तौर पर जो 80 किलोमीटर तक की जिनकी मिसाइलों की रेंज होती है, फ्लाइट एल्टीट्यूड होता है, उन्हें धराशायी करने के लिए बनाई गई है। वहीं पर ये उनसे ऊपर की मिसाइलों को जो है धराशायी करने के लिए बनाई गई है। और वहीं पर अगली मिसाइल की बात करें तो पीडीवी मार्क टू। दोस्तों ये पृथ्वी डिफेंस व्हीकल का जो मार्क टू वेरिएंट होगा ये भी एक्सो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्शन मिसाइल है और साथ में ये 18 टन की मिसाइल होगी और ये भी हिट टू किल इंटरसेप्शन पर काम करेगी। और ये भी सेम उसी की तरह दो स्टेज वाली रॉकेट मोटर से चलने वाली मिसाइल होगी। लेकिन दोस्तों ये खास तौर पर बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर जो टारगेट है उन्हें हिट करने के लिए बनाई गई है और इसकी एक्यूरेसी माना जाता है कि 10 सेंटीमीटर तक है, यानी कि 10 सेंटीमीटर की एक्यूरेसी कितनी होती है और इसी एक्यूरेसी के कारण इसे BMD System की सबसे खतरनाक मिसाइल माना जाता है। तो दोस्तों ये इसमें टोटल चार मिसाइलें होंगी, जिसमें से फेज़ वन की मिसाइलें पूरी तरह से कंप्लीट कर ली गई हैं, उनकी जो टेस्ट हैं वे भी सब पूरे कर लिए गए हैं। वहीं पर जो फेज़ टू है जिसमें 5000 किलोमीटर तक की मिसाइलें होंगी, उन पर अभी जो डीआरडीओ और साथ में भारत डायनेमिक्स और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स मिलकर काम कर रहे हैं, वे जल्द ही इस इस सिस्टम को, यानी कि एक रिपोर्ट निकल कर आई थी तो उसमें साफ तौर पर कहा गया था कि 2022 के एंड में इस सिस्टम को पूरी तरह से इंडिया में तैनात कर दिया जाएगा। और दोस्तों इसके जो मतलब कि तैनाती के साथ ही भारत इजराइल की तरह बैलिस्टिक मिसाइल प्रूफ मतलब कंट्री बन जाएगा। और दोस्तों कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम पूरी तरह से, या कोई एयर डिफेंस सिस्टम नहीं, कोई भी हथियार पूरी तरह से आपको ये सिक्योरिटी नहीं देता है कि वो आपको हर बार बचा लेगा। कई बार एयर डिफेंस सिस्टम के अंदर भी आपको छोटे मोटे फेलियर देखने को मिल सकते हैं, लेकिन दोस्तों जो बेहतरीन और लीथल वेपन होते हैं वे इस बात की गारंटी देते हैं कि वे मैक्सिमम टारगेट से आपको एक तरह से बचा सकते हैं। और दोस्तों वहीं पर हम बात करें BMD System के कंपोनेंट्स की, तो दोस्तों जैसे कि हर एयर डिफेंस सिस्टम में होते हैं जो कंपोनेंट्स होते हैं, और दोस्तों BMD के जो रडार हैं उसके ऊपर बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन रहता है। तो देखिए दोस्तों अभी भारत के पास 800 किलोमीटर का जो 360 डिग्री कवर देता है वो रडार है, और साथ में इसको अपग्रेड करके 3000 किलोमीटर तक की इसकी जो रेंज है वो बढ़ा दी जाएगी। और दोस्तों यही नहीं, ये जो रडार है ये अभी आप मानकर चलिए कि 800 किलोमीटर जो रेंज है BMD System के हिसाब से तो कम है, लेकिन ये रेंज इसलिए कम है क्योंकि इसकी जो ट्रैकिंग करने की क्षमता है उसको डीआरडीओ ने बहुत ज़्यादा अच्छा बनाया है। ये आप देखिए, ये क्रिकेट की एक जो बॉल है उस तक को सपोर्ट बड़ी आसानी से कर सकती है। और दोस्तों इसके बाद बारी आ जाती है two tier PAD defence system की, ये भी इसमें शामिल होगा, और साथ में लॉन्च व्हीकल और साथ में रडार और साथ में लॉन्च कंट्रोल सिस्टम और इसके साथ जो मिशन कंट्रोल सेंटर है वो भी होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें सिक्योर कम्युनिकेशन सिस्टम होगा, जो कि एक युद्ध के समय में बहुत ज़्यादा मतलब कि आपका जो कम्युनिकेशन है वो अगर सिक्योर रहता है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। और दोस्तों इस सिस्टम के आने के बाद जो भारत के ऊपर जो बैलिस्टिक मिसाइलों के खतरे हैं वे एकदम से कम हो जाएंगे। और इस सिस्टम की जो एक्यूरेसी मानी जाती है कि वो 98.8% रहेगी। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं जैसे कि जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वे अपने उसमें जो प्रचार करते हैं कि 99.8%, यहाँ पर 98.8% की बात हो रही है। और वहीं पर जो एयर डिफेंस सिस्टम होते हैं वे एक टारगेट पर दो मिसाइलों के जो दागने के बाद भी वे इस तरह की गारंटी नहीं दे पाते हैं, उनकी जो गारंटी है वो 80% या 85% के आसपास रहती है। तो ये भी भारत के लिए एक बड़ी अचीवमेंट है कि भारत इतनी एक्यूरेसी के साथ इतना बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम बनाने में भारत एक तरह से कामयाब हो चुका है। इसका फेज़ वन पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों फेज़ टू भी बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएगा और 2022 के एंड में आपको इसकी तैनाती भी देखने को मिल सकती है। और जो फेज़ वन है उसका तो जो तैनाती है वो एक तरह से अब गवर्नमेंट के ऊपर है कि कब वे इसके लिए अप्रूवल देते हैं और सेना उसे जल्द से जल्द तैनात कर देगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है DEFENSE एनालिसिस चैनल इंडिया का, उसको भी फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको वहां पर भी बहुत सारी DEFENSE से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी। और साथ में मैं भी उस चैनल पर जे एफ सेवनटीन से रिलेटेड एक वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, तो आप उसके लिए भी उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर दोस्तों आप भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं आपके जो क्वेश्चन है उनका भी आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगा और आपके टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।